आज मैं आपको मच्छरों को भगाने की ऐसी ट्रिक बताने वाली हूँ पांच मिनट भी नहीं लगेंगे गैरंटी से सारे की सारे मच्छर घर से गायव हो जाएंगे बड़ा ही अनोखा तरीका है आपको बहुत पसंद आएगा तो चलिए फ्रेंट सुरू करते हैं आज का वीडियो इसके लिए आपको सिर्फ दो चीजों की जुरुत होगी वो भी दोनों चीजे बड़े ही आसानी से घर पर मिल जाएंगी सबसे पहले हमें जुरुत होगी नारियल के तेल की अगर आपके पास नारियल का तेल नहीं है तो आप इसकी जगा सरसों के तेल का इस्तमाल भी कर सकते हैं नारियल के तेल से बहुत बढ़िया खुश्बू आएगी और मच्छरों तक बहुत जल्दी ही इसका असर पहुंचेगा अगली जो चीज है वो हमें चाहिए होगा कपूर कपूर पूजा घरों में इस्तमाल किया जाता है सभी घरों में आसानी से मिल जाता है इसके पहले तो हम कपूर को पीज करके इसका पाउडर बना लेंगे हमें जादा नहीं सिर्फ एक तुकड़ा कपूर की जरूरत होगी तो इसको आप सिलबट्टे से या किसी भी पत्थर की मदद से अच्छे से पीज करके इसका पाउडर बना लीजिए अब गैस में हम कोई भी खत्ता रख लीजिए मेरे पास तड़का पैन है मैं उसको रख रही हूँ और इसमें हम डालेंगे नारियल का तेल आपको लगबग देड़ बड़ी चबमच के करीब नारियल का तेल डालना है आप सरसों का तेल भी यहां पर ले सकते हैं तो लीजिए हमने तेल ले लिया है अब इस तेल को हम खूब अच्छे से गरम होने देते हैं तो चलिए गैस को हम मीडियम कर देते हैं और तेल को अच्छे से गरम होने देते हैं जैसे ही तेल गरम हो जाए इसमें हम डालेंगे कपूर का पाउडर लेकिन आपको पूरा पाउडर एखटे नहीं डालना है दुआ उड़ने लगा यह दुआ लगातार पांस से दस मिनट तक उठेगा जब तक कि कपूर पूरी तरह इसे खतम नहीं हो जाता तो अब आपको क्या करना है एक प्लेट लेनी है और इसके उपर आपको ढग देना है ताकि इसका दुआ ना उड़ पाए और यहीं के यहीं इसके यहीं क्या तेल में बैठ जाये इससे जुब कपूर का अरक है वो तेल में बहुत अच्छी से बैठ जाता है मैं आपको बता दो कि कपूर इतना असर दायक होता है ये एक तरह से एंटी बैक्टीरियल का काम करता है साथ में ये कई तरह की मखी मच्छरों को खतम करने के लिए राम बार तरीका है आपने देखा होगा हवन में कपूर का इस्तिमाल किया जाता है ताकि एंटी बैक्टीरियल मखी मच्छर वगेरा खतम हो जा तो इस तरह से हम इसमें तेल डाल देते हैं और जब भी आपको लगे कि घर पर मच्छर जादा आने लगे हैं तो आप इस दीपक को जला दीजिए तो इससे भीनी भीनी खुश्बू भी आएगी साथ में ही सारे मच्छर मक्यां तक साथ में गायब हो जाएंगी तो बाती को थोड़ा सा मोटा रखिए ताकि तेज लौ इसकी निकले बस दस मिलट के लिए आप इस दिया को जला दीजिए देखिए घर से सारे मच्छर गायब हो जाएंगे तो यह देखिए बहुत अच्छे से हमारा दिया बन करके तयार हो गया है इसको ही आपको मच्छरों को भगा और फिर स्टिक लगा करके इसे अप मसीद में बापस लगा दीजिए तो यह मच्छर भगाने का रीफिल तयार है 100% नैच्छरल है किसी केमिकल का इस्तमाल नहीं है क्योंकि जो नॉर्मली मशीन में लिक्विड आता है काफी हार्ड होता है इसे नशा आने लगता है परसेंट वर्किंग है बहुत अच्छा तरीका है आप भी इसको जरू ट्राइब करके देखेगा एक बार बना लेंगे तो इसको बार बार बनाएंगे हर बार आप यहीं चीज बना करके रखेंगे घर पर तो लेजिए मैंने इसको स्विच में लगा दिया है उसको मौन कर कर रहेते हैं बस लगा रहने दीजिए हलकी हलकी धुआ सा निकलेगा पूरी कमरे में फैल जाएगा मच्छर गाया हो जाएंगे कमरा खुशबुशे भर जाएगा प्रेंट्स वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दो